प्रभात बच्चों, आज हम आपकी पाठ्य पुस्तक हिंदी के अध्याय 10 का अध्ययन करेंगे, जिसका शीर्षक है बालक चंद्रगुप्त। तो चलिए पढ़ते हैं इस पाठ को और जानते हैं चंद्रगुप्त के विषय में। अध्याय 10 बालक चंद्रगुप्त। पाठ परिचय जान लेते हैं। इस कहानी में बताया गया है कि यदि विद्यार्थी को पथ प्रदर्शक सही मिल जाता है तो वह निश्चय ही अपने लक्ष्य को प्राप्त कर लेता है। यानी कि जब भी हम अध्ययन कर रहे हों, चाहे वो विद्या को हो या किसी भी चीज का हो, तो अगर हमें सही से रास्ता दिखाने वाला कोई मिल जाता है तो हमें जरूर अपने लक्ष्य की प्राप्ति हो जाती है। जो हम पाना चाहते हैं हम उसको प्राप्त कर लेते हैं। तो चलिए पढ़ते हैं कहानी को विस्तार पूर्वक और जानते हैं। पाटलिपुत्र में मौर्य सेनापति का साधारण सा घर सम्राट महापद्मनंद के अत्याचार से मगध कांप रहा था। मौर्य सेनापति के बंदी हो जाने के कारण उनके कुटुंब का जीवन बड़े कष्ट से बीत रहा था। तो कहानी शुरू होती है पाटलिपुत्र में मौर्य सेनापति हैं, उनका एक साधारण सा घर है और पूरी जो प्रजा है वो वहाँ के जो सम्राट हैं, वहाँ के जो राजा हैं वो महापद्मनंद है, जिस जो कि बहुत अत्याचार करते हैं प्रजा पर, जिसके कारण पूरा मगध उनसे डरता था। और जो मौर्य सेनापति था उनको बंदी बनाया लिया गया था, जिसके कारण उनका जो परिवार था उन्हें बहुत सारी परेशानियों को झेलना पड़ रहा था। एक बालक उसी घर के सामने खेल रहा था, कई लड़के उसकी प्रजा बने थे और वह राजा बना था। उन्हीं लड़कों में से वह किसी को घोड़ा, किसी को हाथी बनाकर चढ़ता, राजा की तरह दंड पुरस्कार देने का अभिनय भी करता था। तो उसी मौर्य सेनापति के घर के सामने एक बालक खेल रहा होता है अपने कई सारे साथियों के साथ, जो कई सारे उसके साथी हैं उनको उसने प्रजा बना रखा था। कुछ लड़कों को हाथी घोड़ा बना रखा था जिनके ऊपर वो चढ़ने का नाटक कर रहा था, उतर रहा था, कभी उनको दंड दे रहा था यानी कि सजा दे रहा था और कभी उन्हें पुरस्कार दे रहा था। तो ये सब वो खेल खेल रहे थे वो सारे बालक। उसी ओर से एक ब्राह्मण जा रहे थे, उनका नाम था चाणक्य। वे बड़े बुद्धिमान थे। उन्होंने उस बालक की राजक्रीड़ा बड़े ध्यान से देखी। उनके मन में कौतूहल भी हुआ और कुछ विनोद भी सूझा। उन्होंने ठीक ब्राह्मण की तरह उस बालक राजा के पास जाकर याचना की, राजन मुझे दूध पीने के लिए गऊ चाहिए। तो वहीं से जहां पर वो बच्चे खेल रहे थे वहां से ही एक ब्राह्मण जा रहे थे जिनका नाम चाणक्य था। वो बहुत बुद्धिमान थे, यानी कि उनके अंदर बहुत ज्यादा सूझबूझ थी, बहुत अच्छी उनकी बुद्धि थी। तो जब वो उस बालक को खेलते हुए देखते हैं कि किस प्रकार से ये राजा बनने का नाटक कर रहा है और इस प्रकार से राजा बनने का खेल खेल रहा है, तो उनके मन में उस बच्चे के बारे में जानने के लिए इच्छा पैदा होती है, जिज्ञासा जागती है और वो मजाक भी करना चाहते हैं उस बालक के साथ। तो वो उस बालक के पास चले जाते हैं और जैसे ब्राह्मण राजा से भीख मांगता है, याचना करता है, उसी प्रकार से उस बालक के पास जाकर वो करते हैं और कहते हैं कि राजा मुझे दूध पीने के लिए गाय की आवश्यकता है।
बालक ने भी राजा की, राजा सी उदारता का अभिनय करते हुए पास ही चरती हुई गायों को दिखाकर कहा, इनमें से जितनी इच्छा हो गायें ले लो। तो राजा भी, जो बच्चा था वो भी राजा बनने का स्वांग कर रहा था, एक्टिंग कर रहा था, वो पास में जितनी गायें चल रही थी उनको दिखाकर उस ब्राह्मण से कह देता है, आपको जितनी गायें चाहिए आप ले सकते हैं। ब्राह्मण ने हंसकर कहा, राजन ये जिसकी गायें हैं वह मानने लगी। तो बालक ने बालक ने सगर्व छाती फुलाकर कहा, किसका साहस जो मेरे आदेश को ना माने, मैं राजा हूँ, मेरी आज्ञा अवश्य मानी जाएगी। तो बालक जो ब्राह्मण था वो भी हंसकर नाटक करते हुए बोलने लगे कि अगर राजा जी ये जिसकी गाय है अगर उसने मुझे मारा तो तो बालक गर्व के साथ, बहुत ही घमंड के साथ अपनी छाती फुलाकर कहता है, बहुत साहस के साथ कहता है कि किसके अंदर इतना साहस है जो राजा की आज्ञा का पालन ना करे, क्योंकि वो अपने आप को राजा ही दिखा रहा था उस समय। ब्राह्मण ने आश्चर्य से पूछा, राजन आपका शुभ नाम क्या है? तब तक उस उसकी माँ वहाँ आ गई। ब्राह्मण से हाथ जोड़कर बोली, महाराज यह बड़ा शरारती बालक है, इसके किसी अपराध पर ध्यान न दीजिएगा। तो ब्राह्मण को बहुत आश्चर्य हुआ कि कितनी अच्छी एक्टिंग कर रहा है बच्चा। उसने पूछा, आपका नाम क्या है? तभी उसकी माँ आ जाती है और वो कहती है कि इस बालक को, ये बच्चा जो मेरा बच्चा है वो बहुत शैतान है, इसकी आप किसी बात पर ध्यान मत दीजिएगा, ये ऐसे ही करता रहता है, बहुत शैतानियां करता है। ब्राह्मण ने कहा, कोई चिंता नहीं, यह बड़ा होनहार बालक है, इसकी मानसिक उन्नति के लिए तुम इसे किसी प्रकार राजकुल में भेजा करो। ब्राह्मण ने कहा, कोई बात नहीं है, ऐसी कोई बात नहीं करी इसने, ये बहुत ही होशियार है, बुद्धिमान बालक है, और अगर तुम इसकी मानसिक यानी कि इसके दिमाग का और ज्यादा विकास करना चाहती हो तो तुम्हें इसे राजकुल भेजना पड़ेगा। राजकुल में यानी कि राजकुल में भेजकर उसको विद्या अध्ययन कराना पड़ेगा, ऐसा कहा ब्राह्मण ने उस बच्चे की माता से। उसकी माँ रोने लगी, हम लोगों ने, हम लोगों को राजा ने दंडित किया है, मेरे पति राजा की आज्ञा से बंदी बना लिए गए हैं। ब्राह्मण ने कहा, बालक का कुछ अनिष्ट न होगा, तुम इसे अवश्य राजकुल में ले जाओ। इतना कहकर बालक को आशीर्वाद देकर ब्राह्मण चला गया। उसकी माँ बहुत डरते डरते एक दिन अपने चंचल और साहसी लड़के को लेकर राजसभा में पहुँची। तो उसकी माँ रोते हुए बताती है, हम लोगों को, हम इसे राजकुल में कैसे भेजें, क्योंकि हम लोगों को तो राजा ने ही सजा दी हुई है और राजा की आज्ञा से ही मेरे पति को बंदी बना लिया गया है, कैदी बन गए मेरे पति। तो ब्राह्मण ने कहा, कोई बात नहीं, तुम चिंता मत करो, इससे इस बालक का कुछ भी गलत नहीं होगा, तुम इसे राजकुल में जरूर लेकर जाओ। इतना कहकर वो बालक को आशीर्वाद देकर वहाँ से चले जाते हैं। और एक दिन उसकी माँ, उस बच्चे की माँ को डर तो बहुत लग रहा था राजा के सामने जाने पर, लेकिन फिर भी वो अपने साहसी लड़के को लेकर राजा के सामने जाती है, राजा की सभा में पहुँचती है।
नंद एक क्रूर और दूसरों को सताने वाला राजा था। उसकी राजसभा बड़े चापलूस मूर्खों से भरी रहती थी। पहले राजा लोग एक दूसरे के बल, बुद्धि और वैभव की परीक्षा लिया करते थे। इसके लिए भी तरह तरह के उपाय रचते थे। हम लेखक राजा नंद के बारे में बताते हैं। वो कह रहे हैं कि राजा नंद बहुत ही क्रूर और दूसरों को सताने वाला राजा था। यानी कि वो ऐसा राजा था जो कि सब लोगों पर बहुत ही अत्याचार करता था, सबको परेशान करने में उसे बहुत मज़ा आता था। और उसकी राजसभा में यानी कि जो उसके दरबारी थे, वो हमेशा चापलूस थे, बहुत ज़्यादा चापलूस थे उसके दरबारी और हमेशा मूर्खों वाली बातें किया करते थे। और राजा को वही लोग पसंद थे, क्योंकि सब लोग उसकी बात मानते थे, उसकी आज्ञा का पालन करते थे और हमेशा उसकी तारीफ़ करते रहते थे। क्योंकि और राजा लोगों में का पहले ये काम था कि वो अपने दरबारियों की बुद्धि की परीक्षा लेने के लिए, उनकी बल की परीक्षा लेने के लिए और उनके धन दौलत या कुछ भी उनके बारे में जानने के लिए हमेशा कुछ ना कुछ करते रहते थे, उनकी परीक्षा लिया करते थे। यानी कि उनके जानना चाहते थे कि इनमें बुद्धि है या नहीं और इसके लिए वो नई नई चीज़ें हमेशा करते रहते थे। तो दरबारियों की बुद्धि तो वो साथ ही साथ जान नहीं चाहते होते थे राजा लोग, साथ ही साथ एक दूसरे राजा की परीक्षा लेने के लिए भी कुछ ना कुछ करते रहते थे। तो ऐसा ही होता है। उसी समय जब बालक माँ के साथ राज्यसभा में पहुँचा, किसी राजा के यहाँ से नंद की राज्यसभा में लोहे के पिंजड़े में मोम का सिंह बनाकर भेजा गया था। उसके साथ यह कहलवा, कहलाया गया था कि पिंजड़े को खोले बिना ही सिंह को निकाल लीजिए। ऐसा ही हुआ, एक, एक बार क्या हुआ, किसी राजा ने नंद की परीक्षा लेने के लिए एक मोम का शेर बनवा कर भेजा जो देखने में बिल्कुल असली लगता था और उसे पिंजड़े में बंद करके भेज दिया और कहलवाया कि कि इसको पिंजड़े को खोले बिना ही बाहर निकालना है। सारी राज्यसभा, जब ये राज्यसभा में ये चीज़ बताई गई तो राज्यसभा इस पर विचार करने लगी, पर उन मूर्ख सभासदों को कोई उपाय न सोचा। सारी राज्यसभा में इसकी बातें होने लगी कि पिंजड़े को खोले बिना कैसे शेर को निकाला जाएगा। सब आपस में विचार करने लगे, लेकिन कुछ क्या बता पाते वो वो तो सभी मूर्ख थे, चापलूस थे। अपनी माता के साथ वह बालक भी यह सारी लीला देख रहा था, वह भला कब तक चुप रहने वाला था। उसने कहा, मैं निकाल दूँगा। तो वो बच्चा भी वहाँ खड़ा था, क्योंकि अपनी माँ के साथ वो वहाँ आया था, वो सारी बातें सुन रहा था, समझ रहा था। वो कहता कहता है, क्योंकि उसको से ज़्यादा देर चुप नहीं रहा जाता, सब मौन बैठे हुए थे। वो कहता है, ये कार्य मैं आसानी से कर दूँगा। सब लोग हंस पड़े। राजा नंद को भी आश्चर्य हुआ। नंद ने पूछा, यह कौन है? मालूम हुआ कि राजबंदी मौर्य सेनापति का लड़का है। फिर क्या था, नंद क्रोध से आग बबूला हो उठा, बोला, यदि इसे न निकाल सकेगा तो तू भी इस पिंजड़े में बंद कर दिया जाएगा। बालक की बातें सुनकर सब लोगों को हँसी आने लगती है, राजा को भी हैरानी होती है। वो पूछता है सबसे, ये बालक कौन है? तो बताया जाता है कि जो हमारे राजबंदी है, यानी कि जो हमारे मौर्य सेनापति है, जिनको बंदी बनाया गया है, उनका बेटा है।
ये बात सुनकर राजा को और ज़्यादा गुस्सा आने लगता है और वह गुस्से में ही उस बच्चे से कहता है, अगर तू ये कार्य नहीं कर पाया तो तुझे भी इसी पिंजड़े में बंद कर दिया जाएगा। उसकी माता ने देखा कि यह विपत्ति कहाँ से आ गई, परंतु बालक निर्भीकता से आगे बढ़ा और पिंजड़े के पास जाकर उसको भली भांति देखा। फिर लोहे की शलाकाओं को गर्म करके सिंह को पिघलाकर पिंजड़े को खाली कर दिया। सब लोग चकित रह गए। तो उसकी माता को तो ये बात सुनकर और डर लगने लगा कि ये कहाँ से बिन बुलाए हमारे पर ऊपर मुसीबत आ गई। लेकिन बच्चे को बिल्कुल भी डर नहीं लगा, वो बिना डर के साथ आगे बढ़ा। उसने पिंजड़े को पहले अच्छी प्रकार से देखा और जो पिंजड़ा था वो लोहे का बना हुआ था, उसकी जो सलाखाएँ थी उसने उनको गर्म किया, जिसके कारण वो जो मोम का शेड था पिघल कर बाहर आ गया। सब लोग ये देखकर हैरान हो गए कि बच्चे ने ये कैसे कर दिया। राजा ने पूछा, तुम्हारा नाम क्या है? उसने कहा, चंद्रगुप्त। फिर राजा ने प्रसन्न होकर उसे तक्षशिला के विश्वविद्यालय में पढ़ने के लिए भेजा। तो राजा को बहुत प्रसन्नता हुई। वो बच्चे का नाम पूछते हैं, बच्चा बताता है चंद्रगुप्त। राजा उससे बहुत खुश होते हैं और उसे तक्षशिला के विश्वविद्यालय में पढ़ने भेज देते हैं। और तक्षशिला में के विश्वविद्यालय में जो आचार्य थे वो थे चाणक्य। आगे चलकर यही बालक उसी ब्राह्मण चाणक्य की सहायता से चक्रवर्ती सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य बना। आगे समय जब बीतता जाता है, बहुत समय बाद यही बालक उसी ब्राह्मण की, कि क्योंकि तक्षशिला में वही आचार्य थे, उनसे पढ़ाई प्राप्त करके, उनसे शिक्षा लेके महान चक्रवर्ती सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य बन जाता है, नंद को हराकर। ईसा से 321 वर्ष पहले यह मगध में पाटलिपुत्र के राज सिंहासन पर बैठा। ईसा से 321 वर्ष पूर्व की बात है, पहले की बात है। पाटलिपुत्र के राज सिंहासन पर यह बिठाया गया। अपने बाहुबल से उसने सिकंदर के यूनानी साम्राज्य के के आतंक से भारत को मुक्ति दिलाई। और ये इतना बलशाली था, इतना बुद्धिमान था कि जब हमारे देश पर सिकंदर ने आक्रमण कर दिया था तो उसने ही सिकंदर को रोका था और उसके आतंक को समाप्त किया था। बच्चों, इस पाठ के लेखक है जयशंकर प्रसाद जी। तो हमने अच्छी प्रकार से पाठ को पढ़ा और जाना चंद्रगुप्त के बारे में कि वो कितने वीर थे और बुद्धिमान थे। अब हम पाठ के शब्दार्थ कर लेते हैं। शब्दार्थ, सम्राट, राजा, कौतूहल, जिज्ञासा, सगर्व, गर्व सहित, निर्भीकता, निडरता, कुटुंब, परिवार, विनोद, मज़ाक, वैभव, धन दौलत, चकित, हैरान, दंड, सजा, याचना, प्रार्थना, विपत्ति, मुसीबत। तो ये थे पाठ के शब्दार्थ जिनको आप अच्छे से याद कर लेंगे। अब हम पाठ का अभ्यास कार्य कर लेते हैं। पहला प्रश्न है बहुविकल्पीय प्रश्न में से। तो चलिए प्रश्न पढ़ते हैं और उसे करने की कोशिश करते हैं।
सही उत्तर वाले गोले को रंगिए। बच्चों, प्रश्न में चार विकल्प हैं, तीन विकल्प गलत हैं, एक विकल्प सही है। हमें सही विकल्प को चुनना है और उसके गोले को रंग देना है। करते हैं पहला प्रश्न पढ़ ले, लेते हैं। मौर्य सेनापति का कैसा घर था? विशेष, साधारण, शानदार, भव्य। तो जो उनका घर था वो था साधारण। बी विकल्प सही है, लगाएँगे बी विकल्प पर। ब्राह्मण ने राजा बने लड़के से क्या मांगा? धनराशि, गाय, पृथ्वी, दूध। तो उन्होंने ब्राह्मण ने राजा बने लड़के से मांगा था गायों को। लगाएँगे बी विकल्प पर। नेक्स्ट है, ब्राह्मण ने बालक को कैसा बताया? अपराधी, शैतान, होनहार, इनमें से कोई नहीं। तो बालक को बताया था ब्राह्मण ने होनहार। सी विकल्प सही है, लगा देंगे सी विकल्प पर। नंद कैसा राजा था? क्रूर, निर्दयी, अत्याचारी। अच्छा तो नंद था क्रूर राजा। ए विकल्प सही है। बालक कैसे आगे बढ़ा? निर्भीकता से, कठोरता से, निडरता से, इनमें से कोई नहीं। तो बालक बढ़ा था आगे निर्भीकता के साथ। ए विकल्प सही है, लगा देंगे ए विकल्प पर। अगला प्रश्न है, लिखित प्रश्न में से निम्नलिखित वाक्यों में रिक्त स्थानों की पूर्ति कोष्टकों में दिए गए, कोष्टकों में दिए उचित शब्दों से कीजिए। तो बच्चों यहाँ पर कुछ वाक्य हैं जो कि अधूरे हैं। कोष्टक में दो दो शब्द हैं, एक शब्द सही है और एक शब्द गलत है। हमें उचित शब्द को चुनना है और इन वाक्यों की पूर्ति करनी है। तो चलिए करते हैं। पहला पढ़ते हैं, उसी रिक्त स्थान से एक ब्राह्मण जा रहे थे, और और और, तो आ जाएगा और। नेक्स्ट है, उन्होंने बालक की रिक्त स्थान बड़े ध्यान से देखी, ध्रुत क्रीड़ा, राज क्रीड़ा, तो राज क्रीड़ा। क्रीड़ा। नेक्स्ट है, बालक ने सगर्भ छाती रिक्त स्थान कहा, सिकोड़कर फुलाकर, तो आ जाएगा फुलाकर, फुलाकर। नेक्स्ट है, राजबंदी मौर्य रिक्त स्थान का लड़का है, सैनिक सेनापति, तो आ जाएगा सेनापति। अगला है, वह रिक्त स्थान में पाटलिपुत्र के सिंहासन पर बैठा, तो आ जाएगा मगध। नेक्स्ट है, निम्नलिखित पंक्तियों का आशय स्पष्ट कीजिए और उसके बाद है निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। बाकी का कार्य बच्चों आपको स्वयं करना है अपनी अभ्यास पुस्तिका में। ध्यानपूर्वक पाठ को पढ़ेंगे तो आप आसानी से कर पाएँगे। तो बच्चों आज हमने जाना बालक चंद्रगुप्त के विषय में, उसकी वीरता के बारे में, उसकी महानता के बारे में। आशा करती हूँ आपको पाठ अच्छे से समझ आ गया होगा। पाठ को फिर से ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे, अभ्यास कार्य को पूर्ण कर लेंगे और शब्दार्थों को याद कर लेंगे। मिलते हैं अगली कक्षा में नए पाठ के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, प्रसन्न रहिए। धन्यवाद।